Hello guys, welcome back to my channel Shami Fashion में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे कुर्ती पर बोट नेक और वो बुकरम के साथ हम बनाएंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड, मैंने कुर्ती को पहले ही कट कर रखा है और अब हम अपने बुकरम के ऊपर मेजरमेंट करते हैं। जो हम बोट नेक तैयार करेंगे वो बिल्कुल अलग होगा बोट नेक। तो चलिए, ये देखिए फ्रेंड, ये इसकी लंबाई ली है बुकरम की मैंने 7 इंच और इसकी चौड़ाई ली है मैंने 13 इंच। 13 इंच लिए। इसको अब फोल्ड कर देंगे। तो अब इसकी मार्किंग करेंगे हम, इसकी ब्रॉडनेस लेंगे हम, ये देखिए, ये हम 4.5 लेंगे और नीचे से डीप लेंगे हम 3.5 पर। इसको बोट नेक की तरह, बोट की तरफ कर लेंगे शेप और एक नीचे मार्क करेंगे हम 2.25 इंच पर और यहाँ से हम आधा इंच पर मार्क करेंगे और इसको गुलाई में करते हुए हम इसको मिला देंगे। अब इसको कट कर लेंगे हम। ये हमारी शेप कट के आई है हमारे पास। तो अब इस शेप को हम यहाँ रखेंगे 1 इंच के गैप के अंदर। यहाँ से हम मार्क करेंगे, 1 इंच का मार्क करेंगे हम और इसको रख देंगे और इसके चारों तरफ हम मार्क कर लेंगे। एक मार्क और कर लेंगे हम ताकि सेम हमारी शेप आ जाएगी। ये देखिए, और एक और रख लेंगे हम, 1 इंच के ऊपर मार्क करेंगे इसी तरह से और उसके बाद भी हम ऐसे ही करेंगे। ये देखिए, इसको रखेंगे और इसके चारों तरफ आप मार्क कर लेंगे। ये देखिए, अब इसको कट कर लेंगे हम।
ये हमारी नेक की शेप आ गई है। अब हम अपने जो नीचे का अंदर का शेप था, इसके अंदर का हम जो पार्ट बनाएंगे वो इसके ऊपर ड्रॉ करेंगे। तो उसके लिए हमने लिया है फ्यूजन पेपर, ये मैंने फोल्ड कर रखा है। तो जो हमारा ये फोल्डिंग है पेपर जो अंदर का है, इसको हम इसके ऊपर रखेंगे और मार्क कर लेंगे सेम इसी के ऊपर एज it is. और 1 इंच इसके नीचे हम शेप तैयार करेंगे, 1 इंच पर, एक एक इंच पर मार्क कर लेंगे। अब इसको कट कर लेंगे हम। दोनों नेक को हम फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लेंगे। हम छोटे जो नेक को हम गोल्डन के ऊपर पेस्ट करेंगे और जो हमारा ये बड़ा है इसको हम अपने रेड जो हमारा सेम कुर्ती का है उसके साथ हम पेस्ट कर लेते हैं इसको। एंड हमने कपड़े के ऊपर रख लिया है और इसको आलपिन से अटैच कर लिया है। अगर आपके पास पेस्टिंग वाला है तो आप प्रेस से इसको स्टिच कर सकते हैं, बट मेरे पास ये प्रेस वाला नहीं है तो मैं इसलिए इसके ऊपर से सिलाई मशीन लगाऊंगी। कच्चा कर लेंगे इसको, कच्चा कर लिया है और चारों तरफ से कर लिया है। इसको हम अपनी कुर्ती के अंदर अटैच करेंगे। इससे पहले हम जो हमारा नेक था, ये देखिए, ये हम सीधा पार्ट लेंगे अपनी कुर्ती का और इसको रॉन्ग साइड रखेंगे, दोनों अंदर की साइड राइट होंगे। तो इसको हम दोनों साइड से बंद कर देंगे, सिर्फ अपना फेस इसका खुला रखेंगे दोनों साइड से, यहाँ से और यहाँ से हम बंद करेंगे और यहाँ से खोल देंगे ताकि हम इसको निकाल लेंगे। ये हमने दोनों साइड से बंद कर दिया है, उसका फेस हमने दोनों साइड से खुला रखा है। देखिए अब इसका जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम कट कर लेंगे। ये हमने इस पे कट भी लगा दिए हैं और अब इसको हम फोल्ड करेंगे, जो हमने दोनों तरफ से इसका फेस खुला छोड़ा था। अब अपने पेचकस की हेल्प से हम इसको अंदर की साइड करेंगे इस तरह से। ये देखिए ये अंदर को जा रहा है इस तरह से।
और इस तरह से हम इसको बाहर निकाल लेंगे। हमने इसको पलट दिया है और अब इसके ऊपर हम प्रेस लगा लेंगे। हम अपनी कुर्ती के अंदर ये नेक को अटैच करेंगे और पक्की सिलाई लगा देंगे। इसमें हमने यहाँ से कच्ची सिलाई लगाई थी, अब पक्की लगा देंगे हम। और जो बीच में मार्क किया था हम इसको इससे मिला देंगे और आलपिन कर लेंगे। इससे पहले ज्वाइंट करने से पहले हमेशा आलपिन कर लेनी चाहिए ताकि फिनिशिंग के साथ जुड़ जाए। हमने पक्का कर लिया है अपने नेक को और अब इसको हम कट कर लेंगे अंदर से, मार्जिन छोड़ते हुए करेंगे हम। और फिर हम इसमें कट लगा देंगे पूरे में। थोड़ा इसको ध्यान से कट करना है क्योंकि इसकी सिलाई कटने का डर है और ये फिसलने वाला कपड़ा है। इस तरह से हम पूरे इसमें कट लगा देंगे। तो ये कट लगा दिया है और अब इसके अंदर हम छोटे छोटे नोचेज लगा देंगे ताकि इसमें पलटने में हमारे बिल्कुल आसानी हो। सारे जितने भी हमारे पार्ट हैं सभी के अंदर हम ऐसे ही लगा देंगे, सभी में नोचेज लगाते जाएंगे हम और फिर इसको पलट देंगे हम। अपने नेक को पलट दिया है और इसके ऊपर हमने प्रेस लगा दी है। अब हम इसके पीछे जाकर हम इसके ऊपर कच्ची सिलाई और लगा देंगे ताकि ये हमारा दबा रहे यहाँ से। ये देखिए, और पीछे से भी कितनी फिनिशिंग के साथ सिल गया है ये। और अब इस पर कच्ची सिलाई लगा लेंगे। हमने नेक के ऊपर कच्ची सिलाई लगा दी है। अब हमारा जो नेक है इसके ऊपर भी हमने प्रेस लगाकर जमा दिया है इसको। इसके ऊपर की साइड हम लेस लगाएंगे जो कि मोती लेस होती है वो लगा लेंगे हम। नेक के ऊपर ये मोती वाली लेस लगा रहे हैं साइड में। ये जो हमारा वन पीस वाला फुट है और इसके साथ हम लगा रहे हैं। ये डबल फुट से नहीं लगती, ये सिंगल फुट से ही लगती है। तो ये देखिए, ये मेरे पास लेफ्ट वाला है और इससे इसके बिल्कुल बराबर बराबर बिल्कुल पेशेंस के साथ लगानी होती है ये।
ये देखिए इस तरह से, ये देखिए इस तरह से हमारे नेक पे ये लेस लगनी स्टार्ट हो गई है और इसी तरह हम अपने नेक पे कंप्लीट कर लेंगे इसको। ये हमारी मोती वाली लेस लग चुकी है और अब इसके अंदर हम अपनी नेक अटैच करेंगे। ये हम अपने अटैच करेंगे, हैंड स्टिच करेंगे, क्योंकि अगर हम इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे तो इसकी फिनिशिंग ख़राब हो जाएगी। तो इसके ऊपर हम लगाएंगे ये बटन। ये देखिए बटन लगाकर हम अंदर तक इसको स्टिच कर देंगे और ये हमारा पक्का भी हो जाएगा और बटन भी लग जाएंगे इस तरह से। ये देखिए इस तरह से हमारा ये नेक कंप्लीट हो जाएगा। और इससे पहले अगर हम ये लगाएंगे उससे पहले हम यहाँ से कच्ची सिलाई लगा लेते हैं ताकि हमारे जुड़ने में फिनिशिंग आ जाए। ये हमने इसके ऊपर कच्ची सिलाई लगा दी है और जब हम बटन लगाएंगे उसके बाद ये हम कच्ची सिलाई हटा देंगे। तो उसके बाद मैं आपको फाइनल लुक दिखाऊंगी इसका। ये देखिए फ्रेंड, ये हमारा फाइनल लुक तैयार हो गया है और इस पर ये बटन भी लगा दिए हैं। तो फ्रेंड, आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ मेरे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.